Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट Facebook Pixel. तो गाइस Facebook Pixel से रिलेटेड बहुत ही सारे Topics हैं, बट इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग कुछ बेसिक्स के अराउंड ही डिस्कशन करेंगे कि Facebook Pixel क्या होता है, क्यों हम Facebook Pixel को यूज करते हैं, Facebook Pixel किस तरीके का दिखता है, और जो Facebook Pixel का कोड होता है यानी ये जो जावा स्क्रिप्ट का कोड होता है इसका मतलब क्या होता है, क्या क्या एलिमेंट्स इसके अंदर होते हैं, किन सिचुएशंस में हमें Facebook Pixel जो है वो बेहतर तरीके से हेल्प करता है। तो कुछ बेसिक्स के अराउंड हम लोग डिस्कशन करेंगे। गाइज पिछले कुछ टाइम में अगर देखा जाए तो आईओएस की अपडेट्स ने बहुत कुछ जो कैपेबिलिटीज हैं Facebook Pixel की वो कम कर दी हैं, और एज अ मार्केटर iOS 14 ने चैलेंजेस तो जरूर खड़े कर दिए। तो उन सारी चीजों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, बट बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोगों को ये जो है समझने की कोशिश करनी है कि आखिर ये Facebook Pixel क्या है और ये क्या करके दे सकता है। ठीक है, तो जैसा कि आप देख सकते हो मेरे यहां पर स्क्रीन के ऊपर कि यहां पर आपको एक कोड टाइप का दिख रहा है। तो Facebook Pixel is basically a JavaScript code, आपको इस तरीके से समझना है, जिसको कि आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाना होता है। और गाइस जब आप अपनी वेबसाइट के ऊपर Facebook Pixel को लगा देते हो तो उसके बाद आपको क्या कैपेबिलिटीज मिल जाती है या आप क्या कर सकते हो। ठीक है, तो एक दो पॉइंट्स और जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये कि जब कभी भी आपके पास कोई एड अकाउंट होता है, ठीक है, जब आप फेसबुक के ऊपर काम करोगे तो एड अकाउंट के ऊपर ही काम करोगे ना Facebook Ads के लिए, तो हर एड अकाउंट के पास एक पिक्सल होता है और वो पिक्सल कुछ इस तरीके से दिखता है। ठीक है, अब यहीं पर अगर हम थोड़ा सा टाइप्स ऑफ पिक्सल को भी समझने की कोशिश करें तो गाइस बेसिकली दो मेन कैटेगरीज के दो टाइप्स के पिक्सल्स होते हैं जो आपको एड अकाउंट में देखने को मिलते हैं। एक पिक्सल होता है जिसको हम लोग स्टैंडर्ड पिक्सल बोलते हैं, या फिर ज्यादातर इसको जो है बेस पिक्सल बोला जाता है। तो this is one type of pixel जो आप यहां पर देख रहे हो, this is actually the base pixel जो आप पूरा यहां पर देख रहे हो ये हमारा बेस पिक्सल है। इसी तरीके से कुछ इवेंट स्पेसिफिक पिक्सल्स होते हैं। देखो बेस पिक्सल्स क्या करता है, केवल वो पेज व्यू को ट्रैक करता है। ठीक है, जैसे आपको केवल ये चीज बता पाएगा कि एक पेज व्यू हुआ है और कौन सा पेज व्यू हुआ है वो आपको उसका यूआरएल बता देगा। बट लेट से अगर मुझे किसी बटन क्लिक को जो है वो ट्रैक करना है तो वो हम सारी चीजें ना बेस पिक्सल से नहीं क्रिएट कर सकते या बेस पिक्सल से हम उन सारे सिनेरियोज को नहीं ट्रैक कर सकते। अगर आप ये चाहते हो कि मेरे वेबसाइट के ऊपर कोई बटन है और उस बटन पे जब कोई क्लिक करे तो वो एज अ इवेंट मुझे दिखाई दे और मैं उसको ट्रैक कर सकूं, और जिन भी लोगों ने वो इवेंट किया है या बटन के ऊपर क्लिक किया उनको हम लोग कस्टम ऑडियंस बना सकें और उनको हम लोग रीमार्केटिंग एड्स दिखा सके। तो that is actually not possible with only base pixel. तो उसके लिए गाइज आपको क्या करना पड़ेगा, इवेंट बेस्ड जो पिक्सल्स होते हैं उनको फायर कराना पड़ेगा। ठीक है, तो इवेंट बेस्ड पिक्सल जो होते हैं ये भी एक तरीके से जावास्क्रिप्ट कोड ही है और ये कुछ स्पेशल कंडीशंस के ऊपर आप फायर कराते हो। जैसे एक कंडीशन मैंने आपको बताई कि अगर बटन क्लिक होता है तो आप उसको फायर कराओगे। ठीक है, लेट से आपका जो लीड फॉर्म है वो सबमिट होता है, लीड फॉर्म, ठीक है, लीड फॉर्म कोई है वो सबमिट होता है और विजिटर जो थैंक यू पेज के ऊपर जाता है तो आप बोलोगे this is basically a lead for us, तो उसको आप लीड का जो इवेंट टाइप है उसको मेंशन करोगे। इसी तरीके से कंप्लीट रजिस्ट्रेशन एक आप जो है इवेंट बेस्ड पिक्सल आपके पास होता है उसको आप यूज कर सकते हो। तो देयर आर बेसिकली 17 इवेंट्स जो आपको स्टैंडर्ड इवेंट्स मिलते हैं जिनको आप इवेंट बेस्ड पिक्सल्स की हेल्प से जो है वो ट्रैक कर सकते हो। या आप इसको ऐसे समझो कि ये 17 इवेंट 17 इवेंट बेस्ड पिक्सल्स होते हैं जो अलग अलग सिचुएशन में आप उनको फायर कराते हो। फिर से फिर से चीजों को शुरू करते हैं गाइस। जो हम Facebook Pixel की बात कर रहे हैं, Facebook Pixel एक्चुअली क्या होता है? Facebook Pixel अगर टेक्निकली हम लोग समझने की कोशिश करें, it's a piece of code, एक जावा स्क्रिप्ट का कोड है जो हम अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाते हैं। ठीक है, मान लिया हमने अपनी वेबसाइट के ऊपर जो पिक्सल है वो लगा लिया। तो अब दूसरा सवाल ये आता है किस तरीके से हमें वेबसाइट के ऊपर लगाना है गाइस। तो फिर से वेबसाइट के ऊपर जो ये हमें पिक्सल या कोड जो हमें लगाना है ये किस तरीके से लगाना है ये डिपेंड करता है वेबसाइट की टेक्नोलॉजी के ऊपर। तो अगर हम तीन टेक्नोलॉजी जो सबसे कॉमन टेक्नोलॉजीज पे वेबसाइट बनती है उनकी हम लोग बात करें, जैसे वर्डप्रेस की हम लोग बात कर लें, और यहाँ पर अगर हम लोग वू कॉमर्स जैसे अगर आप समझो तो वू कॉमर्स भी बेसिकली वर्डप्रेस ही है, तो वर्डप्रेस हो गया, वू कॉमर्स हो गया और कस्टम मेड हमारी वेबसाइट हो गई। ठीक है, तो अगर इन तीन वेबसाइट्स के ऊपर जो हमें कोड लगाना है उसकी हम बात करें तो देखो ये जो कोड है, ये वाला जो कोड होता है, पहले आप इसको समझो, जो हमारा बेस कोड होता है इसको हमें हमारी वेबसाइट के एवरी पेज के ऊपर फायर कराना होता है, सभी पेजेस के ऊपर फायर कराना होता है, क्योंकि हम ये तो ट्रैक करना ही चाहते हैं, मतलब कि जो भी हमारे वेबसाइट के किसी भी पेज के ऊपर आए हम चाहते हैं कि वो इंफॉर्मेशन हमारे पिक्सल में आ जाए। ठीक है, तो हमें इसे एवरी पेज के ऊपर लगाना होता है। तो अब हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं, ठीक है, तो देखो वर्डप्रेस या वू कॉमर्स है तो हमारे पास यहाँ पर प्लगइन्स हैं, बहुत सारी प्लगइन्स होती हैं हमारे पास। ठीक है, Facebook Pixel से रिलेटेड भी बहुत सारी प्लगइन्स होती हैं, उनको हम लोग यूज कर सकते हैं। या यहाँ पर क्योंकि हमें इस कोड को लगाना है तो कोड को लगाने के लिए जो प्लगइन्स होती हैं जैसे footer, header footer code manager होता है, हम उनको यूज कर सकते हैं, या हम लोग गूगल टैग मैनेजर को यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये जो Facebook Pixel है ये भी एक तरीके का टैग ही है, तो गूगल टैग मैनेजर की हेल्प से भी अगर हम लगाना चाहें तो Facebook Pixel को लगा देंगे। मैं एज अ मार्केटर आपको बोलूंगा कि आप गूगल टैग मैनेजर को ही यूज करें। गूगल टैग मैनेजर को पहले आप अपनी वेबसाइट के साथ कनेक्ट कर लें और उसके बाद जितने भी फर्दर आपको कोड्स अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाने हैं, चाहे वो गूगल एनालिटिक्स का हो चाहे वो Facebook Pixel का, वो आप जीटीएम यानी कि गूगल टैग मैनेजर की ही हेल्प से लगाएं। ठीक है, बाकी जैसे अगर हम लोग यहां पर देखें मैनुअली अगर आपको लगाना है तो जैसा मैंने आपको बताया था कि यहां पर आपको प्लगइन्स का ऑप्शन मिल जाते हैं, header footer code management plugins आती हैं। कस्टम मेड वेबसाइट है तो आप जीटीएम पहले इस वेबसाइट के साथ कनेक्ट कर सकते हो और उसके बाद जीटीएम के थ्रू Facebook Pixel लगा सकते हो, या ये वाला जो कोड है ये आप डेवलपर को दे सकते हो और डेवलपर जो आपकी वेबसाइट है उसके ऊपर इस कोड को इंस्टॉल कर देगा या लगा देगा हेड सेक्शन के अंदर, ठीक है। तो ये जो कोड है हमारा, ये जो जावास्क्रिप्ट कोड है, ये हमारे हेड सेक्शन के अंदर लगता है, ठीक है। अब ये क्या हेल्प करेगा, मान लिया कि हमने क्या किया, हमारा जो एड अकाउंट है, ठीक है, इस एड अकाउंट से हम लोगों ने पिक्सल को निकाला और पिक्सल को निकालने के बाद हम अपनी वेबसाइट के ऊपर इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, लगा देते हैं या पेस्ट कर देते हैं, कुछ भी आप कहना चाहो। ये करेगा क्या, देखो ये किस तरीके से हमारी हेल्प करता है। सबसे पहले तो ये आपको मेजर करने में हेल्प करेगा। देखो इस टाइप से जब आपका पिक्सल जो है ना आपकी जो वेबसाइट है उससे कनेक्ट हो जाएगा तो आपकी वेबसाइट की जो इंफॉर्मेशन है वो कुछ इस तरीके से आएगी। जैसे यहां पर आप देख रहे हो बेस पिक्सल की वजह से ये पेज व्यू यहां पर कैप्चर हो रहे हैं और कितने पेज व्यू हुए ये आप देख सकते हो, यहां पर 2000 पेज व्यू हुए। इसको मैं ओपन करूंगा तो मुझे ये पता चल जाएगा यहां पर यूआरएल्स वगैरह की हेल्प से कि कौन कौन से पेज व्यूज हुए। इससे ज्यादा मुझे इंफॉर्मेशन बेस पिक्सल नहीं देगा। मैंने यहां पर कुछ इवेंट सेटअप किए हुए थे, जैसे आप देख सकते हो यहां पर जो लीड आपको दिख रहा है, ठीक है, ये हम लोगों ने एक इवेंट सेटअप किया था। इसका सीधा सा मतलब यह है कि हम लोगों ने इवेंट पिक्सल जो है उसको फायर कराया था या जो इवेंट पिक्सल है उसको लगाया था। उसकी वजह से अगर आप देखो तो यहां पर मुझे दिख रहा है कि टोटल जो है वो 3 इवेंट्स हुए हुए हैं, ठीक है। जो भी हमने लीड की कंडीशन डिफाइन करी होगी कि लीड का होना कब माना जाएगा, लेट से कोई हमारी वेबसाइट के थैंक यू पेज के ऊपर विजिट करता है तो हम मानेंगे कि वो हमारे लिए एक लीड है। तो अगर ऐसी कोई कंडीशन थी तो मैंने इसको डिफाइन किया था कि ये कंडीशन अगर होती तो हम इसको बोलेंगे कि हमारा एक जो लीड वाला इवेंट है वो हुआ है, है ना। तो ये क्या है, ये बेसिकली स्टैंडर्ड जो है इवेंट है जो मैंने आपको यहां पर बताया। देखो बेस पिक्सल तो ये है, ठीक है, उसके अलावा भी हमारे पास कोड्स होते हैं जो हमें मिल जाते हैं। उन कोड्स को हम इस कंडीशन के ऊपर फायर कराएंगे कि अगर थैंक यू पेज लोड होता है तो हमें पता चल जाए कि एक लीड जो है सबमिट हुई है, और लीड सबमिट कराने के लिए हमें उस थैंक यू पेज के ऊपर जो हमारा लीड वाला कोड होता है वो फायर कराना होता है। This is the page view. तो अगर आपने केवल और केवल Facebook Pixel, ये वाला जो सबसे पहला वाला Facebook Pixel आपको मिलता है, आपने वो केवल इंस्टॉल कर रखा है तो आपके पास किस चीज का कंट्रोल है, आपके पास इस चीज का कंट्रोल है कि आप यहां पर जो डेटा आप देख रहे हो उसमें आपको यह पता चल जाएगा कि पेज व्यूज जो है वो कितने हुए हैं, ठीक है। जो भी आप टाइम पीरियड सेलेक्ट करोगे, जैसे यहां पर देख सकते हो आप, जो भी मैं यहां पर टाइम पीरियड सेलेक्ट करूंगा मुझे सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड के बीच में मेरे कितने टोटल पेज व्यू इवेंट्स हुए वो मुझे यहां पर दिखाई देंगे, है ना। एडिशनल अगर हमें करना है तो उसके लिए हमें इवेंट बेस्ड पिक्सल्स करने पड़ते हैं। तो हम चीजों को मेजर कर सकते हैं। अगर हम चीजों को मेजर कर सकते हैं ना तो हम उनको ऑप्टिमाइज भी कर सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम हो रही है यहां पर, है ना। और अगर हम मेजर और ऑप्टिमाइज कर सकते हैं तो जो तीसरा सबसे बेनिफिटेड काम जो हमें पिक्सल करके देता है वो ये होता है कि हमें ये ऑडियंसेस बिल्ड करने में हेल्प करता है, ठीक है। अब यहां पर समझते हैं, और यही सबसे इंपॉर्टेंट यूज है और इसीलिए आपको जो Facebook Pixel है उसको यूज करना है। बिल्ड ऑडियंसेस हम लोग इसलिए करते हैं ताकि हम लोग जो हमारे रीमार्केटिंग कैंपेन्स हैं, ठीक है, उनको हम लोग प्रॉपरली रन कर सके, ठीक है। तो मान लेते हैं यहां पर ये हमारी वेबसाइट है, यहां पर मैं एक बार के लिए ब्लैंक पेज जो है वो ले लेता हूं ताकि आपको और अच्छे से चीजें जो हैं वो समझ में आ जाएं, ठीक है। तो यहां पर मैं मान के चलता हूं कि यहां पर मेरे पास एक वेबसाइट है, दिस इज द वेबसाइट, और अगर हम लोग देखें ये वेबसाइट है, ठीक है। तो अब इस वेबसाइट के ऊपर बहुत सारे सोर्सेज से ट्रैफिक आ रहा होगा, ठीक है। हम कुछ सोर्सेज मान के चलते हैं, जैसे मैंने कोरा पे कुछ जो है कंटेंट लिखा हुआ जिससे यहां पर कुछ ट्रैफिक आ रहा है। मैंने मान के चला कि मैंने इंस्टाग्राम के ऊपर कुछ वर्क कर रखा है, इंस्टाग्राम के ऊपर मैं पोस्ट करता रहता हूं, वहां पर मेरी वेबसाइट का लिंक है बायो में, उससे कुछ ट्रैफिक आता है। फेसबुक से ऑर्गेनिक मेरे पास कुछ ट्रैफिक आता है, ठीक है। मेरे पास फेसबुक का पेज है जहां से ऑर्गेनिक ट्रैफिक आता रहता है और वो लोग भी वेबसाइट के ऊपर जाते हैं। मैं Facebook Ads भी रन कर रहा हूं, ठीक है, और Facebook Ads रन करने की वजह से भी मेरी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आता है। मेरे जो दूसरे आर्टिकल्स हैं उनकी वजह से भी जो है मेरे वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आता है। लेट से मेरा कोई यूट्यूब चैनल है, उस यूट्यूब चैनल के वजह से भी ना मेरी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आता है। तो गाइज यहां पर क्या हुआ, हमारे पास ये जो Facebook Ads वाला जो स्कोप है, ठीक है, इसकी वजह से हमारे पास क्या था, एक फेसबुक का एड्स अकाउंट था, है ना, इस फेसबुक का एड्स अकाउंट था। अब हमने क्या किया, इस फेसबुक एड अकाउंट ने जो हमें पिक्सल दिया ना, उस पिक्सल को हम लोगों ने अपनी वेबसाइट के हेड सेक्शन में जाकर लगा दिया। अब गाइस ये पिक्सल क्या करेगा, ये कोड क्या करता है, ये जैसे YouTube चैनल से जो लोग भी हमारी वेबसाइट के ऊपर आए हैं उनको ट्रैक करता रहता है कि कितने यूजर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर आए। लेट से YouTube चैनल से 10 विजिटर्स आए, यहां से कोरा से भी 10 विजिटर्स आए, Instagram, Facebook organic, Facebook ad और आर्टिकल्स मिला के लेट से 100 आए, तो टोटल मेरी वेबसाइट के ऊपर 120 विजिटर्स जो हैं वो आए हुए हैं। लेट से इसमें से अगर हम मान के चलते हैं कि जो है 2% लोग भी कन्वर्ट हुए, तो यहां से हम मान के चलते हैं कि 2 लोग अगर कन्वर्ट होते हैं या 3 लोग अगर यहां से कन्वर्ट होते हैं, तो बाकी के जो 118 लोग कन्वर्ट नहीं हुए थे। कन्वर्ट होने का सीधा सा मतलब गाइज ये है यहां पर कि जिन लोगों ने यहां पर जो भी हमारा एक्टिविटी होगी, जैसे वेबसाइट पे हो सकता है कि फॉर्म फिल करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट एक्टिविटी हो, तो मान लिया 2-3 लोगों ने फॉर्म फिल किया यहां से, ठीक है, बट बाकी जो 118 लोग हैं या 117 लोग हैं इन्होंने कोई भी एक्टिविटी नहीं करी। तो अब गाइस क्या है, Facebook Pixel हमें क्या स्ट्रेंथ देता है या हमें क्या पावर देता है कि Facebook Pixel जो हमारी वेबसाइट के ऊपर है, ठीक है, वो हमारी हेल्प करेगा इन 117 लोगों की ऑडियंस बनाने में, ठीक है, इन 117 लोगों की ऑडियंस बनाने में। तो जैसे मेरे पास एक ये गाइस ऑडियंस सेट बन गया, ठीक है, अब ये ऑडियंस सेट बन गया। और गाइस शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि Facebook Pixel हम कहां से पकड़ के लेकर आए हैं। Facebook Pixel गाइस हम लोग अपने Facebook Ads अकाउंट से लेकर आए। तो Facebook Pixel एक्चुअली टेक्निकली क्या कर रहा है, ये एक ब्रिज स्टैब्लिश कर रहा है। Facebook Pixel एक ब्रिज स्टैब्लिश कर रहा है कि जो विजिटर्स हमारी वेबसाइट के ऊपर आ रहे हैं उनकी इंफॉर्मेशन हमें Facebook Ads के अंदर मिल जाए। तो गाइस अगर इनकी इंफॉर्मेशन थ्रू Facebook Pixel मुझे Facebook Ads अकाउंट के अंदर जो मेरा है, ठीक है, उसके अंदर अगर मिल जाएगी तो मेरे ये जो ऑडियंस है तो फेसबुक के अंदर ऑडियंस एज अ ऑडियंस दिख जाएगी, और अगर एज अ ऑडियंस दिख गई तो हम लोग इनको ऐड दिखा सकते हैं। ये हो क्या रहा है एक्चुअली गाइस, यही तो रीमार्केटिंग है, और इसीलिए हम लोग Facebook Pixel को सबसे अच्छी तरीके से यूज कर पाते हैं, या इसीलिए एक्चुअली हम लोग जो हमारा Facebook Pixel है उसको यूज करते हैं। अब गाइज अगर यहां पर एक और चीज समझने की कोशिश करें, यहां तो मैंने छोटा सा एग्जांपल लिया कि people who came on to our website, मतलब वो लोग जो विजिटर्स थे हमारी वेबसाइट के, लेकिन उन्होंने कन्वर्जन नहीं किया। कन्वर्जन मतलब जो थैंक यू पेज पर नहीं गए थे उनको मैंने बनाया। गाइज इतना ही नहीं होता है, Facebook Pixel बहुत सारी चीजें ट्रैक करता रहता है, ठीक है। तो लेट से मैंने कोई एक इवेंट बनाया कि जिन लोगों ने जो है सबमिट फॉर्म पे क्लिक किया है, ठीक है, ये हो गया एक हमारा सबमिट फॉर्म पे क्लिक करने वाला एक इवेंट। इसी तरीके से मैंने एक इवेंट बनाया कि जिन लोगों ने जो मेरे वेबसाइट के ऊपर वीडियो है, ठीक है, लेट से कोई यूट्यूब वीडियो एम्बेडेड है, उसको जिन लोगों ने प्ले किया, तो ये सारी इंफॉर्मेशन भी अगर हम कॉन्फ़िगर कर दें सही तरीके से तो हमारे Facebook Pixel में एज इवेंट जाती रहती है। तो अब हमें Facebook Pixel इन इवेंट के बेसिस पर भी, ये जो मैंने अलग-अलग इवेंट्स आपको बताए हैं, इनके बेसिस पर भी ऑडियंस बनाने की कैपेसिटी दे देता है या स्कोप दे देता है। तो इट्स नॉट ओनली कि हम लोग केवल विजिटर्स ही देखते हैं, ऐसा नहीं होता। अगर आपको लगता है कि केवल आप विजिटर्स ही देख रहे हो बस, कि जो लोग हमारी वेबसाइट पे आए और उन्होंने ये एक्टिविटी नहीं करी उनको हमें जो है वो ऑडियंस बनाने, इट्स नॉट लाइक दैट. बहुत सारी और भी चीजें होती हैं, और ई कॉमर्स के मुद्दे में तो ये और भी ज्यादा पावरफुल हो जाता है गाइस, कि वो लोग जो हमारे प्रोडक्ट पेज के ऊपर आए और प्रोडक्ट पेज के ऊपर आने के बाद जिन्होंने ऐड टू कार्ट नहीं किया या जिन्होंने ऐड टू कार्ट किया बट चेकआउट नहीं किया, you can create different types of audiences guys. Advertising की जब हम बात करते हैं तो ऑडियंसेस के अलावा और है क्या, ठीक है, चाहे जहां से आप शुरुआत करो, चाहे आप सेव्ड ऑडियंस से शुरुआत करो, वहां भी ज्यादातर लड़ाई किस बात की है कि हमें बेहतर से बेहतर ऑडियंस बनानी है। उसके बाद जो दूसरा नंबर आता है, सेव्ड ऑडियंस के बाद हमारे पास कस्टम ऑडियंस। कस्टम ऑडियंस का ही तो ये एग्जाम्पल है, और कस्टम ऑडियंस हमारी वार्म ऑडियंस में आती है। तो आपको खुद ही समझ में आ गया होगा कि Facebook Pixel जो है वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बट यहां पर थोड़े से पंगे हैं। अब पंगे जो हैं वो किस टाइप के हैं, क्योंकि भाई साहब iOS 14 ने आकर ना सारी चीजें डिस्टर्ब कर दी। मतलब जो पिक्सल की स्ट्रेंथ थी, ठीक है, पिक्सल की जो स्ट्रेंथ थी इस ऑडियंस सेट को बनाने की, वो थोड़ी सी वीक हो गई। बट उसके भी अलग अपने सोल्यूशंस हैं, उनकी मैं बाद में बात करूंगा जब मैं आपसे iOS 14 के बाद की अपडेट्स जो है उनकी मैं बात करूंगा। तो अगर कोई ये कहता है कि iOS 14 ने इफेक्ट नहीं किया, देखो ऐसा बिल्कुल नहीं है। iOS 14 ने थोड़ा बहुत इफेक्ट तो किया है, बट उस इफेक्ट से ये मतलब नहीं है कि हमारे एड जो है वो चलने बंद हो जाएंगे या हम फेसबुक को जो है बिल्कुल भूल जाएंगे या फेसबुक पे नहीं एड्स रन करेंगे, इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं। हाँ, चीजें जरूर डिस्टर्ब हुई हैं, I agree with it, but उसका भी हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से iOS 14 के बाद की जो अपडेट्स हैं उनसे हम लोग निपट सकते हैं, राइट। तो यहां पर सबसे पहले ये हमारा पिक्सल कोड होता है। ये वाला कौन सा कोड है गाइस? ये हमारा बेस कोड है, ठीक है। This is actually base code, ठीक है। बेस कोड इज मस्ट, बिना बेस कोड के ये जो आपके इवेंट बेस्ड कोड्स हैं ये काम नहीं करेंगे। तो बेस कोड तो होना ही चाहिए। बेस कोड किन पेजेस पे फायर करोगे? ऑल पेजेस पे। फायर करने का मतलब जब कोई विजिटर आएगा ना तो जो बेस पिक्सल है हमारा वो ट्रिगर होना चाहिए, और आसान भाषा में बेस पिक्सल हमारा सारे ही पेजेस के ऊपर लगा होना चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि किस चीज में पिक्सल हमें हेल्प करता है, तो जो पहला कंसर्न है दैट इज रीमार्केटिंग, या पहला पॉइंट है। उसके बाद ऑप्टिमाइजेशन और मेजरमेंट में भी हमारी हेल्प करता है, ऐसा नहीं है। यहां पर अगर आप देखोगे जो मैंने आपको बताया था यहां पर, ठीक है, तो ऑप्टिमाइजेशन में और मेजरमेंट में भी हेल्प करता है कि डे वाइज कितना ट्रैफिक आ रहा है, Facebook Pixel कितना ट्रैक कर पा रहा है, ठीक है। अच्छा, एक और बात, ऐसा नहीं, बहुत सारे लोगों को स्पेशली बिगिनर्स को थोड़ी सी समझने में प्रॉब्लम होती है कि जैसे ये वेबसाइट है और इसके ऊपर हमारा Facebook Pixel लगा हुआ है, तो जो लोग फेसबुक एड से आ रहे होंगे उन्हीं को ये ट्रैक करेगा। नहीं भाई साहब, ऐसा बिल्कुल नहीं है। किसी भी सोर्स से जो है ट्रैफिक अगर हमारी वेबसाइट के ऊपर आ रहा है तो Facebook Pixel को पता चल जाता है, ओके भाई ये बंदा जो है वो इस वेबसाइट के ऊपर आया है, और वो बंदा कोई भी एक्टिविटी करे, ठीक है, वो एक्टिविटी Facebook Pixel के थ्रू जो है एज ऑडियंस उसको बनाकर हम लोग लेकर आ सकते हैं Facebook Ads के अंदर। This is the strength of digital marketing, ठीक है। और ये सभी में होती है, Facebook Pixel ही नहीं है, बाकी सारी चीजों में भी होता है ये, ठीक है। किस तरीके से इंस्टॉल करेंगे, जैसे मैंने आपको थोड़ी सी हिंट दे दी है कि हम लोग एक्चुअली जीटीएम को यूज करेंगे Facebook Pixel को इंस्टॉल करने के लिए। और जीटीएम को मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि GTM is basically independent of the technology. कहने का मतलब टेक्नोलॉजी से फर्क नहीं पड़ता है। जीटीएम के केस में टेक्नोलॉजी से फर्क नहीं पड़ता है। आपकी वेबसाइट किसी भी टेक्नोलॉजी में हो, सबसे पहले तो जीटीएम को कनेक्ट करना पड़ता है आपकी वेबसाइट से, ठीक है। जब जीटीएम आपकी वेबसाइट से कनेक्ट हो जाता है तो फिर जीटीएम पे ही आपका स्कोप रहता है। तो आप कोई भी टेक्नोलॉजी की वेबसाइट हो, फेसबुक का बेस पिक्सल चाहे फेसबुक का इवेंट पिक्सल हो, लगाने में कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। थोड़ा सा टेक्निकलिटी में मैं और जाऊंगा एक बार के लिए, केवल आपके बेस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, कि ये जो फेसबुक का बेस पिक्सल हमें दिखता है इसका मतलब क्या है। देखो ये कोड जैसा है, ठीक है, और जैसे मैंने आपको बताया ये एक जावा स्क्रिप्ट कोड है। तो देखो लॉजिकली अगर देखा जाए तो कोई मुद्दा नहीं है कि आपको ये पता होना चाहिए कि ये सब लिखा क्या है, ठीक है। लॉजिकली कोई इंपॉर्टेंस नहीं इसकी, लेकिन अगर आपको कुछ इंफॉर्मेशन फ्री में मिल रही है तो और भी अच्छी बात है, और पता है तो और भी अच्छी बात है, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आता है। जो लोग इंटरव्यू वगैरह देने जा रहे हैं, हो सकता है कोई पूछ ले आपसे कि Facebook Pixel कैसा दिखता है, क्या क्या होता है उसके अंदर, अच्छा वो जो लाइंस होती है उनका क्या मतलब है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप बिल्कुल कोडर की तरह उसको डिकोड करके बता दो कि इस सब लाइन्स का क्या मतलब है, बट दो तीन चीजें पता होनी चाहिए। जैसे मोटी मोटी चीजें अगर कोड आप देखते होगे, ठीक है, जो कोड आप उठा के अपनी वेबसाइट के ऊपर लगाओगे उस कोड में आप देखते होगे this is basically the script part और this is basically the no script part, ये दो चीजें हैं, ठीक है। तो स्क्रिप्ट वाला ये वाला जो पार्ट है ये उन ब्राउजर्स के लिए होता है जो जावा स्क्रिप्ट इनेबल्ड होते हैं। अब आज के टाइम में सारे ही ब्राउजर्स जावा स्क्रिप्ट इनेबल्ड हैं, ऐसा कोई भी ब्राउजर नहीं होता है जो जावा स्क्रिप्ट इनेबल्ड ना हो, ठीक है। तो ये वाला जो सेक्शन है ये उन वेबसाइट्स के लिए बेसिकली होता है जो जावा स्क्रिप्ट या उन ब्राउजर्स के लिए, वेबसाइट नहीं सॉरी, उन ब्राउजर्स के लिए होता है जो जावा स्क्रिप्ट इनेबल्ड नहीं है, बट ऐसा बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो अगर आप इतने कोड को भी लगाओगे तो भी आपका काम चल जाएगा, अगर इसको आप नहीं लगाते हो तब भी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं। बट ये वाला जो सेक्शन है केवल इसलिए होता है ताकि अगर कोई ब्राउजर जिससे यूजर आ रहा है आपकी वेबसाइट के ऊपर, देखो यूजर जब आपकी वेबसाइट के ऊपर आता है, ठीक है, तो बीच में वो ब्राउजर ही तो यूज करेगा, ब्राउजर से ही तो आपकी वेबसाइट ओपन करेगा। तो इसके ब्राउजर में लेट से जावा स्क्रिप्ट इनेबल नहीं है और आपकी वेबसाइट यहां ओपन होती है, ठीक है, तो Facebook Pixel यहां फायर नहीं होगा अगर केवल यही लगा है। बट जैसा मैंने बताया आज के टाइम में ऐसा कोई ब्राउजर नहीं है जो जावा स्क्रिप्ट ना इनेबल्ड हो, ठीक है, क्योंकि आजकल वेबसाइट ही बिना जावा स्क्रिप्ट के नहीं बनती है, है ना। तो फिर अगर वेबसाइट के ऊपर जावा स्क्रिप्ट होता है तो सभी ब्राउजर जो है वो जावा स्क्रिप्ट इनेबल्ड होते हैं या जावा स्क्रिप्ट को सपोर्ट करते हैं। अगर कोई ब्राउजर जावा स्क्रिप्ट को सपोर्ट नहीं करेगा ना तो ऐसे ही प्रॉब्लम आ जाएगी। किस टाइप की प्रॉब्लम? वेबसाइट ही जो है उसमें लोड होने में प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि वेबसाइट भी तो जावा स्क्रिप्ट से ही बनी हुई है और जो जावा स्क्रिप्ट है वो ब्राउजर में लोड नहीं हो रही, तो आपकी वेबसाइट भी ठीक तरीके से लोड नहीं होगी, राइट। तो यहां पर मैंने आपको थोड़ा सा डिकोड करना है कि यहां पर जो हम देख रहे हैं स्क्रिप्ट वाला section, this is for Java enabled and this is for जो वो ब्राउजर्स हैं जो जावा इनेबल्ड नहीं, बट ऐसा होता नहीं है, है ना। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो एक फंक्शन है which is basically F B events, और ये क्या करता है, ये जो भी हमारी इवेंट्स की लाइब्रेरी है उनको ये कॉल करता है, ठीक है। तो आप अभी इतना ही समझो कि ये इनकी लाइब्रेरीज को कॉल करता है। और यहां पर आप देख सकते हो छोटे से लाइन ऑफ कोड लिखा है जो कि बेसिकली हमारे पिक्सल को, यहाँ ये पूरा पिक्सल ही होता है, ठीक है, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा एक्स एक्स कर दिया, इस पिक्सल को ये इनिशिएट करता है, ठीक है। और ये मैंने कौन सा पिक्सल आपको बताया था, ये पिक्सल कौन सा है, जो बेस पिक्सल है। वो बेस पिक्सल क्या करता है, किसको ट्रैक करता है, पेज व्यू को ट्रैक करता है। ये रजिस्ट्रेशंस को नहीं ट्रैक कर रहा है मेरे भाई, ये किसको ट्रैक कर रहा है, केवल और केवल ये पेज व्यू को ट्रैक कर रहा है, ठीक है। तो जितने भी आपके पेज व्यूज होंगे जैसे ये, उन सबको ट्रैक करेगा, इसको ये नहीं ट्रैक करेगा। इसको मैंने एडिशनल बनाया था, ठीक है, this one was additionally created, ठीक है। तो इसको आप भूल जाओ। इनिशियली अगर आप बेस पिक्सल लगाते हो तो सारे के सारे पेज व्यू को वो ट्रैक करेगा। फाइन, तो आई बिलीव Facebook Pixel की कहानी आपको समझ में आ गई होगी। और इन पूरे डिस्कशन को समराइज करना चाहूं तो Facebook Pixel वो जावा स्क्रिप्ट का कोड है जो अगर हम अपनी वेबसाइट के ऊपर लगा दें तो हमारी वेबसाइट के ऊपर जो यूजर्स डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज कर रहे हैं उनको हम ट्रैक कर सकते हैं और उनके बेसिस पे कि किस यूजर ने क्या एक्टिविटी करी उसके बेसिस हम उसकी ऑडियंस बना सकते हैं, फर्दर हम उनको ऐड दिखा सकते हैं। तो अगर हमें लगता है कि हमारी वेबसाइट पे उन लोगों की ऑडियंस बनानी जिन्होंने ये एक्टिविटी करी बट ये एक्टिविटी नहीं करी, जिन्होंने ये काम किया बट ये काम नहीं किया, तो इट डिपेंड्स कि हमारा जो वेबसाइट है वो किस टाइप की है, हमारा जो बिजनेस है वो किस टाइप का है, इन सारे पैरामीटर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि हमें जो हमारी रीमार्केटिंग ऑडियंस है वो किस तरीके से बनानी है। But without Facebook pixel remarketing audience का खेल जीरो या नहीं बना सकते आप Facebook Ads के अंदर। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.